तो 30 तारीख वो आखिरी तारीख थी जिस दिन तक आप अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक कर सकते थे। अब अगर आपने अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड लिंक नहीं किया तो उसको निरस्त कर दिया गया है। मतलब कि आपका पैन कार्ड जो है अब वो खराब हो गया है, अब वो किसी काम का नहीं है। लेकिन अब जब उसको निरस्त किया जा चुका है तब सरकार ने कहा है कि हम एक हजार रुपया का फाइन लेंगे, क्योंकि आपने समय रहते अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक नहीं कराया। कहा जा रहा है कि कई लाख लोग ऐसे हैं जिन्होंने आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक नहीं कराया। सरकार बार-बार चेतावनी देती रही और इसके बाद अब गाइडलाइंस के अनुसार एक हजार रुपया का फाइन आपसे वसूला जाएगा। और आगे यही खबर हम आपको बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे बड़ी बात कि पैन कार्ड और आधार कार्ड को लेकर बार-बार सरकार कहती रही कि आप इसको लिंक कराइए, लिंक नहीं कराएंगे तो आपका जरूरी काम रुक जाएगा, मसलन कई बैंकों का काम रुक जाएगा, हो सकता है कहीं आपको और पैन कार्ड की जरूरत हो, वहां पर आपका काम फंस जाए। लेकिन 30 तारीख तक अंतिम तारीख थी 30 जून को। अब 30 जून तक जिन्होंने अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं कराया, पैन आधार का लिंक नहीं हुआ, अब उनके लिए क्या है, तो उनको एक हजार रुपया का फाइन देना होगा। और एक हजार रुपया का फाइन जब वह देंगे तब फाइन देने के बाद सरकार उनके पैन कार्ड को फिर से इसलिए एक्टिव करेगी कि आप अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक करिए। अब जरूरी बात कि अगर आपको मान लीजिए कि कल पैन कार्ड की जरूरत है तो ऐसा नहीं है कि आप एक हजार रुपया का फाइन सरकार को देंगे और आपका पैन कार्ड तुरंत एक्टिव हो जाएगा, बल्कि आपके पैन कार्ड को बंद कर दिया गया है तो उसको फिर से चालू होने में एक महीना का वक्त लगेगा। मतलब कि एक महीने तक आपको इस बात के लिए इंतजार करना होगा एक हजार रुपया फाइन देने के बाद भी। अब फिलहाल पैन कार्ड और आधार कार्ड को लिंक कराना इतना जरूरी क्यों हो गया, तो इसकी सबसे बड़ी वजह है कि सरकार को ऐसे कई सारे मामले मिले जहां पर एक ही नंबर पर एक ही पैन कार्ड को अलग-अलग लोगों के लिए इशू कर दिया गया, मतलब कि डुप्लीकेट टाइप का। अब सरकार ने कहा कि आप अपने आधार कार्ड को अपने पैन से लिंक कीजिए या पैन कार्ड को आधार से लिंक कीजिए। जब दोनों आपस में लिंक होगा तो आपकी एक यूनिक आइडेंटिटी हो जाएगी, एक यूनिक पहचान हो जाएगी और फिर कोई ऐसा मामला नहीं हो सकता है कि पैन कार्ड एक ही किसी दो लोगों के नाम पर जारी कर दिया गया हो।
फिलहाल कई लाख लोगों का पैन कार्ड निरस्त हो गया है, वो बंद हो चुका है। अब उसको फिर से चालू करवाने का एकमात्र उपाय है कि सरकार उससे एक हजार रुपया का फाइन लेगी। एक हजार रुपया का पेनाल्टी लेने के बाद सरकार कहेगी कि अब आप आधार और पैन कार्ड को लिंक करिए, और दोनों जब आपस में होगा तब उसके बाद एक महीने का वक्त लगेगा जब आपके पैन कार्ड को वापस से रीस्टोर किया जाएगा, रीएक्टिव किया जाएगा। फिलहाल हमने आप तक पूरी जानकारी पहुंचा दी है। हमने आपको बताया कि 30 जून वो आखिरी तारीख थी जब आपको अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड आपस में लिंक करवा लेना था, लेकिन अब तक नहीं हुआ। तो अब एक हजार रुपया का फाइन भी दीजिए और एक महीने का आपको इंतजार भी करना होगा। आपकी प्रतिक्रिया इस पर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। अगर कुछ और बड़ी जानकारी आती है, कुछ अपडेट आता है तो आप तक हम पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।